भारत एक ऐसा देश जिसे संतों की भूमि कहते ले सकते हैं।
भगवान क्या कहते हैं? निरंतर मेरी पूजा करो, मेरी महिमा का गान करो, दृढ़ संकल्प के साथ मुझे नमस्कार करो, मेरी ही पूजा करते रहो। भगवान को पूजाने का शौक नहीं है, आपको शुद्ध करना चाहते, हमें पवित्र करना चाहते, हम लोगों का जीवन ऊंचा उठाना चाहते, हमारे हितैषी हैं परम, इसलिए ऐसा कह रहे हो कि भैया भक्त बन जाओ, वैष्णव बन जाओ, शुद्ध पवित्र हो जाओ। ये गंदा जो शरीर लेके चल रहे हो, वैकुंठ आओगे क्या? जगह नहीं एंट्री।
गंदे लोगों को अच्छे जगह में, भिखारी को फाइव स्टार होटल में दरबानी बाहर रोक देता है। कोई भीख मांगने वाला आ जाए, बोले हम अंदर भीख मांगेंगे, गेट कीपर डोर कीपर जाने देगा, वॉचमैन सिक्योरिटी। भगवान के धाम में एंट्री नहीं, वैकुंठ में, गोलोक में, नरक में जाते हैं गंदे शरीर लेके, जितना गंदा चीज अंदर डाल रहे। तो भगवान इसलिए हितैषी हैं, दीन बंधु हैं, हमारे असली माता पिता है। तो क्या कह रहे हैं, भैया शुद्ध हो जाओ, पवित्र हो जाओ, मेरे धाम आ जाओ, मेरा बन जाओ, मेरे ही हो। कोई बच्चा बिगड़ जाता है, चोरी चकारी करता है, मारा मारी हत्या करता है, माँ बाप क्या बोलते हैं, भैया ये सब छोड़ दो बेटा, सुधर जाओ, घर में आ जा, अच्छे से रहे। बोलते हैं कि नहीं? भगवान कृष्ण यही बात कह रहे हैं और उनको महात्मा कह रहे। क्या कह रहे? महात्मा। यहाँ कोई बड़े फिलोसफर को, बड़े साइंटिस्ट को, उद्योगपति को नहीं कह रहे, ऐसे जो शुद्ध पवित्र जीव है उनको महात्मा कह रहे। तो भक्ति भाव से पहले भक्त बन जाइए और फिर भक्ति, भगवान के भक्ति में लीन हो जाइए और फिर वैकुंठ आपके लिए दरवाजा खोल के इंतजार कर रहा है। अपने खुद का भी परम कल्याण करिए और अपने तीन पीढ़ी का उद्धार करिए। करना चाहते या नहीं करना चाहते, ये आपके हाथ में है इसका निर्णय। मैं जबरदस्ती ना बोलूं, करो तो ठीक, मुझे क्या है, मैं तो भैया यहाँ बकबक करने वाला एक आदमी बकबक करते जा रहा हूं। आपकी आजादी, मुझे अच्छा लगा मैं कर रहा हूं, अब आजादी आपकी है, लेकिन मैं समझ रहा हूं आप लोग बुद्धिमान हैं, क्यों इतना एकाग्रता, इतना डेडिकेशन के साथ आप लोग आनंद से सुन रहे, समझ रहे हैं। तो भक्त बनिए, वैष्णव बनिए, और इसके लिए कोई बंधन नहीं, कोई जात पात, ऊंच नीच, रंग भेद, नस्ल जाति, देश दुनिया नहीं, कोई भी वैष्णव बन जा, बन सकता है। साधुओं का, भक्तों का, महात्माओं का कोई जात नहीं होता है। जात, साधुओं की जात नहीं पूछी जाती, महात्माओं का जात नहीं पूछा जाता, रंग और भाषा नहीं देखी जाती, उनका नस्ल नहीं देखा जाता। महात्मा बोलता क्या है, करता क्या है, उसका जीवन आचरण देखा जाता है।
तो कोई भी वैष्णव बन सकते हैं, कोई भी भगवान के प्यारे भक्त बन सकते हैं, कोई भी मतलब कोई भी। और आपने देखा होगा प्रभुपाद जी ने विदेशों में जाके यवन और मलेच्छों को भक्त बना दिया, गोस्वामी सन्यासी बन गए, अनेकों अनेक ब्रह्मचारी बन गए। और गृहस्थ भक्तों की महिमा तो बखान करूं तो सिर्फ 9 दिन उसी में चले जाए, करोड़ों की संख्या में गृहस्थ भक्त बन गए। और यहां भी आप जितने देख रहे जो आपकी सेवा में है, इस प्रकार का सुंदर आयोजन किया है, व्यवस्था बनाया है, ये सभी गृहस्थ भक्त हैं। इसीलिए नाम लिखा गया congregational society for Harinam Sankirtan foundation. ये गृहस्थ भक्तों का समूह है, ये समुदाय गृहस्थों का है और आप सब भी गृहस्थी हैं। कोई भी भगवान का भक्त बन सकता है, सन्यासी बन सकता है, साधु बन सकता है, महात्मा और आचार्य बन सकता है, लेकिन कैसे? अपने आप को शुद्ध पवित्र करेगा तो। और भगवान अहेतु की कृपा करके ऐसे जीवों को ज्ञान प्रदान कर देते हैं। गीता में श्लोक है कि मैं उनको बुद्धि दे देता हूं जिससे उनको परम ज्ञान हो जाता है। उदाहरण मैंने नारद जी का दिया था, अंगूठा छाप नारद जी कौन से कॉलेज में गए थे कोई बता सकते? गूगल में सर्च मारो जरा, नारद जी के कॉलेज का नाम क्या है? साधुओं का जूठन मिलेगा उधर, क्या साधुओं का जूठन खाया था और हरि नाम किया था वो कॉलेज, देवर्षि नारद। भगवान के घर में किसी का एंट्री विदाउट अपॉइंटमेंट नहीं है। एक नारद जी है जो बेधड़क जाते, क्यों? क्योंकि उनको भगवान बहुत प्रेम करते। क्यों करते? क्योंकि हमेशा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे। भाई डायरेक्ट एंट्री है। ये मेरा असली भक्त है। नारायण खुद भी जपता है और दुनिया भर को भी जपाता है। अरे मुंडी काटने वाले, हाथ काटने वाले को महाकाव्य वाल्मीकि बना दिया नारद जी ने कृपा करके, भगवान नाम देके, भगवान नाम का दान परोपकार करके। इसलिए मैं कहता हूं परोपकार करना है तो नाम का दान होना चाहिए। हरि नाम संकीर्तन, हरे कृष्ण महामंत्र का नाम होना चाहिए। पेट भर दिया, खाना खिला दिया, ये सब एनजीओ चला रहे, साथ में अपना भी चला रहे, चला रहे। अच्छा है, मैं विरोधी नहीं हूं भाई, सुन लेंगे बोलेंगे एनजीओ का विरोधी है, लेकिन अपना भी चलता है। सब वहां पे राजकाज चलते रहते, रामकाज नहीं चलते। एनजीओ भी चलता है और बाकी सब भी चलता है।
आता है करोड़ों रुपया, बंटता है लाखों रुपया। तो इस प्रकार से हम लोगों को भक्त बनना है, भक्ति भाव से निरंतर भगवान के नाम का कीर्तन, पूजा, स्मरण में लगे रहना है। ये श्लोक में भगवान, और यही प्रमाण के तौर पे यहाँ पे आप सबको बताया जा रहा है, सुनाया जा रहा है, निवेदन किया जा रहा है, ताकि सार चीजों को आप जीवन में ले लीजिए। पूरी भगवत गीता बहुत गहरा है, बहुत गहरा है। तो सार सार चीजें मैं आप सबकी सेवा में ढूंढ ढूंढ के, समय लगा लगा के उससे अपना कल्याण कर रहा हूं और आपका भी साथ देने का प्रयास कर रहा हूं कि आपका भी कुछ भला हो जाए, आपका भी मंगल हो जाए। अगर आप ले लेंगे सीधे सीधे होके तो, और ज्ञानी बने रहेंगे तो मुश्किल है भाई। ऐसे कहा जाता है कि माताएं बड़ा सरल होती है, इसलिए संख्या भी देखिए सरलता से ज्यादा है यहाँ पे, सब छोड़ के आ जाते हैं। प्रभु लोग ज्ञानी ज्यादा होते हैं ना, थोड़े कठोर भी होते हैं, हजार बार विचार करेंगे ये दवाई खाऊं कि ना खाऊं, फायदा करेगा कि नहीं करेगा, ये बाबा जी भी ठगने वाला है क्या, क्योंकि संसार में ऐसे चल भी रहे। तो बड़ा विचार करके आते हैं लोग, बहुत विचारवान है, हाईली क्वालिफाइड है, हाईली एजुकेटेड है, है? ये मैं अपने आनंद के लिए बोलता हूं, मुझे भी आनंद होना चाहिए। मैं भी कभी-कभी समझता हूं मैं भी हाईली एजुकेटेड हूं। हाईली एजुकेटेड मीन्स जो जिसको परम ज्ञान का भान हो जाए वही तो हाईली एजुकेटेड है। भगवत कृपा से, भक्तों की कृपा से, आप लोगों की कृपा से हमें याद रहता है कि महामंत्र गाते रहो और लोगों को सुनाते रहो। आप लोग को भी लगेगा अगर आप ऐसे बना लेंगे तो कि हाँ अभी बड़ा काम हाथ में ले लिया है, बड़ा ज्ञान हाथ में ले लिया है, और अपने आनंद में रहिए। साधु संत महात्मा कहते जिसने अपना एकांत जीत लिया है उसने दुनिया को जीत लिया है, जिसने अपने आप को जीत लिया है उसने सबको जीत लिया है। तो अपना एकांत जीतिए, अपना एकांत पवित्र करिए, शुद्ध करिए। हमारा एकांत तो भैया आतंकवादी से भी खतरनाक है, अकेला रह ही नहीं पाते, मन पागल होने लगता है, क्योंकि हम लोगों के जीवन में हरि नाम नहीं है। इतने काम बढ़े हैं, इतने उधम वाले विचार बढ़े हैं, एकांत में तो फूटने लगते हैं, कान से नाक से धुआं निकलने लगता है।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो अपना एकांत शुद्ध करना चाहिए, पवित्र करना चाहिए और एकाग्र करके एक निष्ठ होना चाहिए। भक्त बन के भक्ति भाव से एक ही लक्ष्य। एक और गहरी बात सुन लीजिए, जीवन भर जब तक सांस है, ये जीवन का उद्देश्य सिर्फ एक है और एक ही होना चाहिए अकॉर्डिंग टू शास्त्र। हमारा जो बोनाफाइड, जो वास्तविक में प्रामाणिक शास्त्र है, उसके हिसाब से हमारा जीवन का परम उद्देश्य है भगवत प्राप्ति करना, भगवान श्री कृष्ण को प्राप्त करना, जीवन का परम उद्देश्य। बाकी सब साथ में मिलेंगे। मैं बार बार आपको कह रहा हूं, फूल के साथ कांटे मिलेंगे। पत्ता गोभी खरीदने जाते हैं, गोभी फ्लावर खरीदने जाते हैं, नीचे डंठल और पत्ते मिलते हैं ना, कचरा तो साथ में मिल जाता है ना आपको, उसका पैसा नहीं देते आप, कचरे का भाव कितना है, आप बोलते फ्लावर कितने की है। ऐसे ही जब भगवान का भजने लगेंगे, भगवान ये संसार, ये मृत्यु लोक, इसमें जो सुविधा है, लक्ष्मी को बोल देंगे मेरा आदमी है, इसको दे दो, मिल जाएगा। कल हमने हाथी का एग्जाम्पल दिया था, इतना खाता है, चार जन खिलाते उसको। एक से एक उदाहरण है कि जिसने राम काज किया है पूरे दुनिया में स्थापित हो गए। हनुमान जी ने राम काज ही तो किया, मीराबाई ने तो महल छोड़ के राम राम तो किया, कृष्ण कृष्ण के लिए तो नाची, पग घुंघरू बांध मीरा नाची रे, पूरे दुनिया सर पे उठाते। मीरा का एग्जाम्पल आज भी दिया जा रहा है और सुन रहे हैं आप। सर पे लेके घूमते राम काज करने वाले को, और काम कर, करने वाले को लात मारते, भाग इधर से जल्दी। क्या करते, चलो दफा बारह घंटा ड्यूटी, अब निकलो यहां से। जिस ऑफिस में काम करते वो खुद नहीं रखता है। अरे चार दिन आप घर में रह जाएंगे ना, घर वाली बोलेगी तबीयत ठीक है ना, चार दिन से पड़े हो इधर। जो माँ बाप ने पैदा किया, पाला पोसा है, काम नहीं करेंगे, पूछते हैं तो निखट्टू रहेगा क्या जीवन भर, हम लोग को ही खिलाना पड़ेगा क्या? ये काम काज की महिमा है। और राम काज करने वाले के लिए दरवाजा खुला है, नारद कभी भी जाते।
महिमा अनंत है इस राम नाम की, इस हरि नाम संकीर्तन की, हरे कृष्ण महामंत्र की, भक्त होने का भगवान का, भगवान को भजने का, भक्ति करने का। जब भक्त बन जाएंगे, भगवान का भजन भगवान में लीन हो जाएंगे, आपको हर चीज, हर ऐश्वर्य प्राप्त हो जाएगा। प्रभुपाद अमर हो गए दुनिया भर में। मैं कोई काम नहीं करता हूं, नौकरी है मुझे पसंद। रा-, हमने हनुमान जी से क्या सीख लिया? राम काज करवे को आतुर। सुबह से लगा रहता हूं, धूप है छांव है, गया वो ठीक है, शरीर का है ना धूप छांव, व्यवस्था बनाओ, लोग आने वाले भगवान का नाम सुनने के लिए। क्या कमी है क्या नहीं है, और कैसे आएंगे, क्या देखेंगे। और संसार का काम भैया मेरे पास टाइम ही नहीं है, मैं हूं ही नहीं उसमें। मिला तो खा लूंगा, नहीं मिला तो ठीक है, मंदिर में प्रसाद खा लेता हूं। भगवान का प्रसाद सबको तो मिलता नहीं। उस ढेर पे मुझे नहीं मरना जो मैं मुझे मेहनत से कमाना है, जीवन बर्बाद करके ढेर जमा करना, उस पे नहीं मरना मुझे। राम काज करके मरना है और भगवान का रस, जो नाम का रस है, वो कान में पीते रहना है। तो ऐसे मैं निवेदन करूं कि आप सब भी जो गीता का संदेश है, हनुमान जी जो सिखा रहे हैं, जो उनका जीवन है, अगर आप में से बहुत लोग के इष्ट हनुमान है तो उनको सुनिए, उनको देखिए, उनका जीवन अपने में लीजिए। अगर शिव जी है तो उनका जीवन लीजिए। दिन रात शिव जी अपने पत्नी का सुनते नहीं, बर्फ के ऊपर बैठे कैलाश में जाके देख लीजिए आंखों से, खुले बर्फ में, और वो बर्फ कैसा है, कभी पिघलता नहीं, जमा ही रहता है। ग्लेशियर है, ग्लेशियर, उसी में आनंद। पूरा परिवार भगवान का शुद्ध भक्त, चाहे वो कार्तिकेय है, भगवान ऐश्वर्य में बताएंगे। मैं यहाँ पे थोड़ा सा विषय टच कर रहा हूं। अपने ऐश्वर्य अगले अध्याय में बताते हैं कि ये जो सेना नायक कार्तिकेय हूं, मैं हूं। परम भक्त है भगवान का कार्तिकेय, गणपति भगवान का परम भक्त, शिव जी भगवान के परम भक्त, पार्वती भगवान के परम भक्त, विरोधी स्वभाव वाले उनके सबके सेवक हैं। शिव जी के गले में सांप है और कार्तिकेय का वाहन मोर है। सांप और मोर का जमता नहीं, लेकिन भक्त है सब, भगवान की भक्ति करते हैं तो साथ में रहते, बैरी नहीं है। चूहा और सांप का जमता नहीं, खा लेते हैं चूहे को। गणपति का वाहन चूहा है और भगवान के गले में सांप है, लेकिन दोनों प्रेम से रहते हैं एक ही घर में। क्यों? भक्त हैं। भक्त बन जाएंगे तो सबको प्रेम करेंगे, सबके लिए सोचेंगे।
सबका भलाई चाहेंगे, दया रखेंगे, करुणा रखेंगे, लेकिन अभक्त रहेंगे, स्वार्थी, संसारी, कपटी, लोभी और मोहित होते रहेंगे तो कभी ऐसा नहीं हो सकता। चूहा तुरंत संसार में सांप को ढूंढ ढूंढ के खा लेता है। भैया ये कोई दूसरे नहीं, हम लोग ही है, ये भी ध्यान में रखिए। ये हम लोग ही ढूंढते रहते, हम लोग ही ढूंढते रहते किसको किसको, पूरा टाइम यही करते रहते, किसको डस लूं किसको खा लूं। तो भक्त बनिए, भक्त बनिए, भगवान का भजन करिए, भक्ति कीजिए। और कंडीशन बड़ा सरल है, सरल होके बस भगवान को सर, प्रणाम करना है, पत्रम पुष्पम फलम तोयम देना है, भक्तों का संग करना। भाई पैसा नहीं लगता, पैसा तो आप बाद में अपने आप फेंकने लग जाते, नहीं चाहिए ये सर दर्द नहीं चाहिए, आनंद चाहिए। ये तो अज्ञान के कारण उसमें पड़े हम लोग, घोर अज्ञान के कारण मोहित होके माया के प्रभाव से पड़े उसमें। बोलिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा
हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा
कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा
हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा।
कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
फिर भगवान इसी श्लोक में, इसी अध्याय के आखिरी श्लोक में, चौंतीस नंबर श्लोक में क्या कहते हैं, फिर से दोहरा रहे हैं। जानते कलयुग के जीव भूल जाएंगे। मन मनामा मत भक्तों, मध्याजी माम नमस्करु, मामे वैश्यसी युक्त वैव मात्मना मत परायण। क्या कह रहे भगवान, इसका अनुवाद क्या है? अपने मन को मेरे नित्य चिंतन में लगाओ, मेरे भक्त बनो, मुझे नमस्कार करो और मेरी पूजा करो। इस प्रकार मुझ में पूर्णता तल्लीन होने से तुम निश्चित रूप से मुझको प्राप्त होगे। अगर हमें ऐसा आपको लग रहा होगा मैं कागज पे लिख के लाया हूं, भगवत गीता यहाँ बिक रही, खरीद लीजिएगा, या घर में होगा। नौवां अध्याय श्लोक संख्या चौंतीस पढ़ लीजिए। भगवान क्या कह रहे हैं हम लोगों के लिए? अपने मन को मेरे नित्य चिंतन में लगाओ, मन को संसार में मत लगाओ, मेरे चिंतन में। मैंने अभी कहा नाम जप करिए तो चिंतन में भगवान दिखने चाहिए, मन लगना चाहिए भगवान में।
कह रहे मेरे भक्त बनो। भगवान को संख्या नहीं बढ़ानी है भाई, पूरा ब्रह्मांड के मालिक है। He is cause of all causes. वो सभी कारणों के कारण है, उनका कोई कारण नहीं है। आगे ऐश्वर्य में मालूम पड़ेगा सब कुछ कृष्ण है। बताते अपने ऐश्वर्य में अर्जुन को, जब अर्जुन जैसा नहीं समझा तो पूछता है भगवान आप अपने ऐश्वर्यों के बारे में बताइए, मैं समझ नहीं पा रहा हूं। फिर भगवान बताते मैं क्या क्या हूं। कल से शायद हम लोग आएंगे, भगवान कृपा रहेगी तो उस पर। जो कुछ भी चर अचर जितने भी चीजें देखते इस लोक में ऊपर, सब भगवान कृष्ण के कारण है। गीता उठा के पढ़िए, आप लोग पढ़ के आएंगे तो सुनने का और आनंद आएगा। दसवां अध्याय पढ़ के आइएगा जिनके जिनके पास गीता है। कह रहे मेरे भक्त बनो, इससे तुम मुझे प्राप्त करोगे, वैकुंठ आ जाओगे। हम लोग दिन रात चोरी चकारी झूठ बोलते, पाप करते, नशा करते, बेविचार करते और मर जाते तो बंधु बांधव क्या लिखता है, मेरे भैया का वैकुंठ वास हो गया, मेरे पिताजी स्वर्ग वास हो गए, वैकुंठ वास हो गए। अरे भैया जीवन भर दारू पिया, मांसाहार किया, जुआ खेला, झूठ बोला, धोखा दिया, वो वैकुंठ जाएंगे? वो जीवन भर झूठ बोलता है, मरने के बाद बोलने में क्या फर्क पड़ी? सिर्फ वैश-, शुद्ध वैष्णवों की एंट्री है वहां, शुद्ध वैष्णवों की एंट्री है। तो कह रहे मेरे भक्त बनो, अपना मन मुझ में मन दे दो। गोपी जन कहती है मैं अपना भगवान को मन दे चुकी हूं, एक ही मन था दे दिया, अब दूसरा कहां से लाऊं उद्धव? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। क्या कह रहे, अपना मन मुझको दे दो और मेरे भक्त बनो, तुम्हारा कल्याण हो जाएगा। हम लोग बदमाश, जन्म जन्म के पापी, जन्म जन्म के भोगी, कर्मी, दुष्ट। अरे भैया भक्त नहीं बनना है। किसने देखा अगला जन्म? वैकुंठ किसने देखा है क्या? अरे भाई जब भगवान की कथा में एक तुच्छ भक्त के द्वारा इतना आनंद ले रहे हो आप, इतने शांत चित्त एकाग्र हो रहे हो, इतने हंस रहे हो, नाच रहे हो, कूद रहे हो, वैकुंठ मिल जाएंगे तो वो स्थिति नहीं है। जो नहीं, मैंने क्या कहा, प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं होता। आपने नहीं देखा इसका मतलब नहीं है, ऐसा नहीं है भाई।
फूल का सुगंध भी तो नहीं देखा लेकिन है कि नहीं? पिताजी को तो नहीं देखा लेकिन है कि नहीं? किसी ने बता दिया तो माना कि नहीं? शास्त्र हमारे ग्रंथ साधु संत महात्मा भक्त बताते हैं कि वैकुंठ है और गए हैं लोग। इस महाराष्ट्र से भी कई संत वैकुंठ गए हैं। उसमें एक पक्का नाम है संत तुकाराम जी का, जिनका अभंग लोग गाए नहीं थकते। आनंद का सागर है, आनंद का सागर। तो भगवान हेतु की कृपा बस दया करके करुणा करके कह रहे कि भाई मेरा चिंतन करो, मेरे भक्त बनो और मुझे नमस्कार करो। क्या करो? ये जो दो हाथ दिया है खाने के लिए नहीं दिया है, न कमाने के लिए। ये दो हाथ जोड़ के भगवान को और उनके भक्तों को नमस्कार करने के लिए दिया। और उनके भक्त कौन है मालूम है क्या? गहरे में थोड़ा अर्थ लगा रहा हूं, इसलिए सभी भगवान के भक्त हैं, क्योंकि सबके अंदर भगवान है। लेकिन हमने अपने आप को बिगाड़ा हुआ, इसलिए अभक्त जैसे हो गए। सभी लोग में क्वालिटी है कि शुद्ध भक्त बन सकते। अपने बुराइयों को छोड़ दीजिए, एक एक बुराई को छोड़ते जाइए, संकल्प, दृढ़ संकल्प होके। कह रहे मुझे नमस्कार करो बार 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 और मेरी पूजा करो। भगवान को आरती दिखाओ। अभी आरती हुई है, आरती के लिए सभी लोग अपने जगह में बैठे रहेंगे, सबके पास आरती पहुंचेगी। और जिनके पास नहीं पहुंचेगी तो मानसिक आरती लीजिए, मन से ले लीजिए, पहुंचता है, आपका भाव अर्पण करिए। ये तरीके आपको बता रहा हूं मैं। जैसे मंदिर बंद रहता है, कल हमने बताया था गुंबद जी को प्रणाम कर लीजिए। अगर चार धाम नहीं जा रहे, घर में चार धाम का ध्यान करिए और परिक्रमा कर लीजिए, या फोटो है तो फोटो रख के परिक्रमा कर लीजिए। ये भाव है, भाव ग्रहण करते भगवान, तो शांति से आरती लीजिए। कह रहे मेरी पूजा करो, इस प्रकार मुझ में पूर्णता तल्लीन होने पे तुम निश्चित रूप से मुझे प्राप्त करोगे। पूर्णता तल्लीन हो जाइए पूरी तरह से, किंतु परंतु नहीं, दवाई खाओ फायदा करेगा कि नहीं करेगा। एक एग्जाम्पल देता हूं, उससे समझिए। कोई बीमार आदमी है, काफी बीमार है और डॉक्टर के पास जाता है डॉक्टर के पास जाता है और डॉक्टर को कहता है, डॉक्टर साहब मुझे ये बीमारी हो गई है, कैंसर हो गया है। डॉक्टर कहता है ठीक है मैं ठीक कर दूंगा, लेकिन तुमको सब गोली खाना पड़ेगा, दवाई और सब परहेज करना पड़ेगा। हाथ जोड़ता है, मैं सब करूंगा, मेरा जान बचा लो, मेरा जान बचा लो, मैं सब करूंगा। पूरा डॉक्टर के ऊपर छोड़ देता है अपने आप।
आप देख रहे थे परम पूज्य श्री मधुमंगल दास जी महाराज के सानिध्य में Shrimad Bhagwat KATHA का विशेष प्रसारण। ये कार्यक्रम निरंतर चलता रहे, जन जन तक हरिनाम पहुंचता रहे। भगवान श्री जगन्नाथ, बलदेव एवं सुभद्रा जी अपने स्वयं के स्थान में विराजमान हो सके। इसके लिए आप सभी दानदाताओं से अनुरोध है कि इस परम पवित्र कार्य में ज्यादा से ज्यादा सहयोग देकर भगवान की कृपा एवं प्रेम प्राप्त करें। हरे कृष्ण।